Hello friends, my name is Shahnawaz Siddiqui, I am from Zwiss Foreign Language Institute. आपका मेंटोर, आपका guide, motivational speaker, life coach और इन सबसे बढ़कर आप सभी का दोस्त हाजिर एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोगों ने Spoken English की Grammar की सीरीज को स्टार्ट कर दिया है। आजकल हम लोग स्पोकन लैंग्वेज के बहुत सारे Grammar चैप्टर्स को सीख रहे हैं। दोस्तों, मैं हर वीडियो में इस बात को ज़रूर रिपीट करता हूं ताकि ये बात आपके दिमाग में डीप सीटेड हो जाए, डीप रूटेड हो जाए कि Spoken English में Grammar को सीखने का तरीका बिल्कुल अलग है, बिल्कुल डिफरेंट है। यहाँ पर हम लोग बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ों की बात नहीं करते हैं, हम सिंपल एक स्ट्रक्चर की बात करते हैं। यहाँ पर हम सिंपल एक स्ट्रक्चर की बात करते हैं, एक सिंटैक्स की बात करते हैं और आपको उस सिंटैक्स को समझना होता है कि हम उस स्ट्रक्चर को कहाँ पर यूज़ करते हैं और कैसे यूज़ करते हैं। अगर आपको किसी भी Grammar chapter के बारे में ये दो चीज़ें समझ में आ गई कि कहाँ पर यूज़ करते हैं और कैसे यूज़ करते हैं, तो फिर भगवान आपका भला कर देगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज के नए Grammar chapter को। तो आज का जो चैप्टर मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं, that is called used to. तो दोस्तों, used to Grammar chapter ये बहुत ही Important Grammar chapter है और बहुत यूज होने वाला Grammar chapter है जो हम लोग अपनी डे टू डे लाइफ में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहली बात, सबसे पहला पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है वो ये है कि जो used to है ये पास्ट टेंस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका यूज हम कहां पर करेंगे, किसके लिए करेंगे, पास्ट टेंस के लिए। जैसा कि मैं आपको कई बार बता चुका हूं, आज फिर बता देता हूं कि हम जब कोई भी सेंटेंस बोलते हैं, हमारे मुंह से जब कोई भी बात निकलती है तो वो सेंटेंस या तो प्रेजेंट का होता है या पास्ट का या फिर वो फ्यूचर का, क्योंकि तीन के अलावा चौथा कोई टेंस होता नहीं है। और हमें अपने यही तीन टेंस ब्रशअप भी करने हैं, इन्हीं तीन टेंस को हमें क्लियर भी करना है कि अगर हम प्रेजेंट की कोई बात कहें तो हमसे गलती ना हो, अगर हम पास्ट की कोई बात कहें तो हमसे गलती ना हो, अगर हम फ्यूचर की कोई बात कहें तो हमसे कोई मिस्टेक या कोई गलती ना हो। तो हम जब भी बात करेंगे तो हम टेंस को तीन तरीके से सोचेंगे, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। तो आज जो हम लोग used to Grammar chapter पढ़ने जा रहे हैं, सबसे पहला पॉइंट ये कि हम लोग पास्ट टेंस में यूज करने जा रहे हैं, पास्ट टेंस के लिए पढ़ने जा रहे हैं। अब दूसरी बात कि हम इस Grammar chapter को कहाँ यूज करते हैं, कहाँ यूज करेंगे, इस सेंस को भी तो डेवलप करें। जो आपको ये पता ही नहीं होगा कि हम कहाँ यूज करेंगे तो फिर आप यूज कैसे कर पाएंगे, आपके माइंड में वो चीज़ स्ट्राइक नहीं करेगी। तो कहाँ यूज करते हैं, तो ज़रा इसको समझने की कोशिश करिए। used to का इस्तेमाल हम पास्ट के कॉन्टिन्यूअस, कॉन्टिन्यूअस या फ्रीक्वेंट एक्शन को बताने के लिए करते हैं, बताने के लिए करते हैं।
तो देखिए मैंने क्या बोला कि हम यूज्ड टू का इस्तेमाल क्या करते हैं, पास्ट के किसी भी कॉन्टिन्यूअस या फ्रीक्वेंट एक्शन को बताने के लिए करते हैं। अब कॉन्टिन्यूअस का मतलब आपको समझ में आ रहा है कि पास्ट का कोई भी एक्शन जो लगातार हो रहा था, जारी था, कॉन्टिन्यूअस था, उसको बताने के लिए, या कोई फ्रीक्वेंट एक्शन। फ्रीक्वेंट का मतलब होता है जो कई बार हुआ है, बार बार हुआ है, ऐसे एक्शन को हम फ्रीक्वेंट एक्शन कहते हैं। इसे आप आसान शब्दों में रिपीटेड एक्शन भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? रिपीटेड एक्शन। तो कोई भी ऐसा एक्शन जो पास्ट का रिपीटेड एक्शन है, पास्ट में बहुत बार हुआ है, हम ऐसे एक्शन को बताने के लिए, ऐसे एक्शन को डिफाइन करने के लिए used to Grammar chapter का सहारा लेते हैं। Used to Grammar chapter से हम उस सेंटेंस को ट्रांसलेट करते हैं। दोस्तों ये बहुत Important Grammar chapter है, पास्ट टेंस में सबसे ज्यादा बोला जाने वाला Grammar chapter है जो हम लोग अपनी डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं। जब भी कोई पर्सन अपने बचपन की कोई भी बात किसी को बताता है तो सारे सेंटेंस किससे बनते हैं? यूज्ड टू से। अब अगर मैं बचपन की कोई भी बात बताऊं तो बचपन की बात मतलब पास्ट की बात, बचपन की बात मतलब पास्ट की बात। और मैं आपको अगर अपने बचपन की कोई भी बात बताऊंगा तो मेरे सेंटेंस के जितने भी स्ट्रक्चर्स होंगे वो कैसे होंगे, वो सब पास्ट टेंस के होंगे और वो सब यूज्ड टू से ट्रांसलेट किए जाएंगे। तो ज़रा कुछ, अ, सेंटेंस को आप सुनिए और सुन के इस बात को क्लियर करने की कोशिश कीजिए कि हम यूज्ड टू का इस्तेमाल कहाँ पर करते हैं। जैसे मैंने कहा कि मैं नानी के यहाँ जाया करता था, मैं गर्मियों की छुट्टी में नानी के यहाँ जाया करता था। तो देखिए जब हम लोग बचपन में छोटे होते हैं तो हम लोग नानी के यहाँ बहुत जाते हैं, आप लोग भी जाते होंगे नानी के यहाँ। तो मैं क्या कह रहा हूँ, मैं नानी के यहाँ जाया करता था। अब देखिए जाया करता था तो बात कब की है, पास की है। और मैंने कहा जाया करता था तो इससे आपको पता चला कि मेरा रिपीटेड एक्शन, कि मैं नानी के यहाँ एक बार नहीं गया बल्कि मैं बहुत बार गया हूँ, तभी मैं बोल रहा हूँ कि मैं नानी के यहाँ जाया करता था। अगर मैं एक बार गया होता तो मैं आपसे ये कहता कि मैं नानी के यहाँ गया था, तो आप सोचते हैं कि सर कभी गए होंगे, तो मुझे बता रहे हैं कि मैं नानी के यहाँ गया था, तो ये हमारा प्योर पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस हो जाता कि मैं नानी के यहाँ गया था। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि मैं नानी के यहाँ जाया करता था तो आपको समझ में आ गया कि ये पास्ट का रिपीटेड एक्शन है, ऐसा एक्शन जो पास्ट में बहुत बार हुआ है और इसको ट्रांसलेट करने के लिए हम लोग यूज्ड टू का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों पास्ट के किसी भी रिपीटेड एक्शन को बताने के लिए हम यूज्ड टू का इस्तेमाल करेंगे। तो मैं लिख देता हूं फिर से पास्ट का रिपीटेड एक्शन। तो इसको यहां पर लिखा रहने दीजिए ताकि बार-बार आपको ध्यान रहे कि पास्ट का कोई भी रिपीटेड एक्शन या ऐसा एक्शन जो पास्ट में एक बार नहीं बल्कि बहुत बार हुआ है, किसी भी कॉन्टिन्यूअस एक्शन को बताने के लिए हम लोग यूज करते हैं यूज्ड टू। मैंने कहा मेरे मामा जी मेरे लिए खिलौने लाया करते थे। अब देखिए लाया करते थे तो इससे आपको पता चल गया कि मामा जी खिलौने एक बार नहीं बल्कि बहुत बार लाए, बल्कि बहुत बार लाए हैं, तभी मैं कह रहा हूं कि मेरे मामा जी मेरे लिए खिलौने लाया करते थे। अगर मामा जी एक बार खिलौने लाए होते तो मैं सेंटेंस क्या कहता कि मेरे मामा जी मेरे लिए एक बार खिलौने लाए थे या मेरे मामा जी मेरे लिए खिलौने लाए थे।
लेकिन लाया करते थे, इससे आपको पता चल गया कि सेंटेंस यूज टू से ट्रांसलेट किया जाएगा। मेरी मौसी मुझे पैसे दिया करती थी, मेरी मौसी मुझे पैसे दिया करती थी। तो दिया करती थी, जैसे ही मैंने बोला आपको ये बात समझ में आ गई कि मौसी ने पैसे एक बार नहीं बल्कि मुझे बहुत बार दिए हैं, इसीलिए मैं सेंटेंस बोल रहा हूं कि मेरी मौसी मुझे पैसे दिया करती थी। मैं रिक्शे से स्कूल जाया करता था। मैंने क्या बोला? मैं रिक्शे से स्कूल जाया करता था। मैं क्लास में सबसे आगे बैठा करता था। मैं क्लास में सबसे आगे बैठा करता था। अब देखिए, सबसे आगे बैठा करता था, इसका मतलब ये रिपीटेड एक्शन कि मैं रोज जाता था, या मेरा कॉन्टिन्यूअस एक्शन कि जब मैं रोज स्कूल जाता था तो मैं सबसे आगे बैठा करता था, तो मैं क्लास में सबसे आगे बैठा करता था। मेरी मैम मुझे चॉकलेट दिया करती थी। मेरी मैम मुझे चॉकलेट दिया करती थी। तो आपको समझ में आ गया कि मैम ने चॉकलेट एक बार नहीं बल्कि बहुत बार दिया है। तो पास का रिपीटेड एक्शन, पास का पास का रिपीटेड एक्शन कि मेरी मैम मुझे चॉकलेट दिया करती थी। हम लोग इंटरवल में फुटबॉल खेला करते थे। हम लोग इंटरवल में फुटबॉल खेला करते थे। यही वो चेयर है जहां मैं बैठा करता था। अब देखिए, मैंने कहा यही वो चेयर है, तो आप समझ गए ना कि यही वो चेयर है जहां मैं बैठा करता था। तो आप समझ गए कि मैं रोज जाता था और उसी चेयर पर, उसी कुर्सी पर बैठता था। तो बैठने का मेरा एक्शन रिपीटेड एक्शन, तो पास का रिपीटेड एक्शन, उसको बताने के लिए हम लोग यूज टू का इस्तेमाल करते हैं। तो यही वो चेयर है जहां मैं बैठा करता था। यही वो स्कूल है, लोग कहते हैं यही वो स्कूल है जहां मैं पढ़ा करता था। हम लोग क्लास से गोला मारा करते थे। हम लोग आमिर खान की movie first day first show देखा करते थे। तो देखो, अगर अब मैंने बचपन में जो भी किया, अपने स्कूल डेज में, अपने कॉलेज लाइफ में जो भी किया है, अगर वो सारे सेंटेंस मैं आपके सामने बोलने लगूं तो आपको पता चल जाएगा कि यार ये सारे सेंटेंस जो हैं वो यूज टू से ही ट्रांसलेट किए जाते हैं। दोस्तों, यूज टू, मैं फिर से कह रहा हूं कि यूज टू पास्ट में सबसे ज्यादा बोला जाने वाला Grammar chapter है। तो इस एक Grammar chapter पे कमांड करके आप लोग कमाल कर सकते हैं। आप कभी किसी बुजुर्ग के पास, बूढ़े आदमी के पास बैठिए, हाँ, कभी अपने दादाजी नाना जी के पास बैठिए। हालांकि आजकल लोगों के पास टाइम नहीं है कि लोग बुजुर्गों के पास बैठे, लेकिन हमें बैठना चाहिए, उनसे संस्कार मिलते हैं, अच्छी बातें सीखने को मिलती हैं। तो अगर आप कभी अपने दादाजी के पास बैठेंगे तो दादाजी का एक बड़ा फेवरेट डायलॉग है जो लगभग सबके दादाजी ने एक बार बोला जरूर होगा कि अरे यार, हमारे ज़माने में देसी घी एक रुपये किलो बिका करता था। हमारे ज़माने में देसी घी एक रुपये किलो बिका करता था। तो देखिए बात किसकी हो रही है, पास की। अब दादाजी बात करेंगे तो अपने ज़माने की बात करेंगे, पास की तो बात करेंगे जो हमें बताएंगे। फिर एक और दादाजी का बड़ा फेवरेट डायलॉग है जो दादाजी अक्सर हम लोगों पे कटाक्ष करते हैं, कमेंट करते हैं कि यार तुम लोग चौराहे तक भी जाते हो तो बिना बाइक के नहीं जाते, हम लोग मीलों पैदल चला करते थे, हम लोग मीलों पैदल चला करते थे। तो आपको देखिए बात समझ में आ गई कि बात पास की है ना। दादाजी क्या कह रहे हैं कि हम लोग मीलों पैदल चला करते थे। साइंस की बुक में आपने शायद सिक्स या सेवन स्टैंडर्ड में साइंस की बुक में पढ़ा है कि आदि मानव गुफाओं में रहा करते थे। अब देखिए आदि मानव की बात हो रही, मतलब पास की बात हो रही, और आदि मानव गुफाओं में रहा करते थे।
तो उनका कॉन्टिन्यूअस एक्शन, उनका रिपीटेड एक्शन कि आदि मानव कहाँ रहते थे? आदि मानव गुफाओं में रहा करते थे। वो जानवरों की खाल के बने कपड़े पहना करते थे। वो कंद मूल फूल पत्ती खाकर अपना जीवन गुजारा करते थे। तो यही लाइनें लिखी हुई हैं साइंस की उन साइंस की बुक्स में कि वो फूल पत्ती, कंद मूल फूल पत्ती खाकर अपना जीवन गुजारा करते थे। आप सब लोगों ने एक मूवी देखी होगी दोस्तों। मूवी कौन सी है? मेरे करण अर्जुन आएंगे। तो आपने शाहरुख खान और सलमान खान की मूवी देखी है? तो याद कीजिए वो शॉट, मूवी का वो शॉट जब शाहरुख खान शहर से गांव लौट के वापस आता है और जब स्टेशन पे उतरने के बाद गांव में जैसे ही शाहरुख खान एंट्री करता है तो फ्लैशबैक में शाहरुख खान को कुछ दिखाई देता है और फिर शाहरुख खान कहता है कि यहाँ पर मजदूर पत्थर तोड़ा करते थे, यहाँ पर मजदूर पत्थर तोड़ा करते थे, वहाँ पर एक तालाब हुआ करता था, वहाँ गांव के पास चूड़ियों का एक बाजार हुआ करता था। तो देखिए दोस्तों, सेंटेंस आपने सुना कि यहाँ मजदूर पत्थर तोड़ा करते थे। अगर आप लोगों को used to का इस्तेमाल नहीं आता है तो आप शाहरुख खान के इन डायलॉग्स को ट्रांसलेट नहीं कर पाएंगे। यहाँ मजदूर पत्थर तोड़ा करते थे मतलब क्या हुआ कि देखिए पास्ट के किसी रिपीटेड या पास्ट के किसी कॉन्टिन्यूअस या पास्ट के किसी फ्रीक्वेंट एक्शन को बताने के लिए हम लोग used to का इस्तेमाल करते हैं। मैंने कहा पहले लोग बैलगाड़ियों सफ़र किया करते थे, पहले लोग बैलगाड़ियों सफ़र किया करते थे, किसान प्राकृतिक खाद का इस्तेमाल किया करते थे, लोग भारत को सोने की चिड़िया कहा करते थे, लोग कानपुर को एशिया का मैनचेस्टर कहा करते थे, लोग कानपुर को कान्हापुर कहा करते थे, मेरे दोस्त मुझे गांधी जी कहकर पुकारा करते थे, मेरे पिताजी मुझे हर शनिवार मोती झील ले जाया करते थे। तो कानपुर में एक ही जगह थी घूमने की, मोती झील, हर शनिवार पिताजी ले आते थे मोती झील, मोती झील। तो मेरे पिताजी मुझे हर शनिवार मोती झील ले जाया करते थे। देखिए पास्ट का रिपीटेड एक्शन, मैंने क्या बोला, इस बात को ध्यान रखिएगा अपने जहन में, पास्ट का रिपीटेड एक्शन कि जब भी शनिवार आता था, हमारे पिताजी की छुट्टी रहती थी सैटरडे संडे दो दिन, तो हर शनिवार पिताजी कहाँ लेके जाते थे? मोती झील। तो हर शनिवार मेरे पिताजी मुझे मोती झील ले जाया करते थे। तो दोस्तों इतने सारे एग्जाम्पल्स मैंने आप लोगों के लिए दिए। तो दोस्तों इतने सारे एग्जाम्पल्स मैंने आप लोगों को दिए। मैं चाहता हूं कि ये Grammar chapter का जो सेंस है वो आपके दिमाग में क्लियर हो जाए, ताकि आप लोग पास्ट इंडेफिनिट में और used to में कंफ्यूज ना हो। पास्ट इंडेफिनिट का मतलब कोई ऐसा एक्शन जो एक बार हुआ खत्म हो गया, मैं वहां गया, पास्ट इंडेफिनिट, मैं गया, दैट्स इट। लेकिन मैं वहां जाया करता था, ये हो गया used to. मेरी मुझे, मेरी मौसी ने मुझे पैसे दिए, ये हो गया पास्ट इंडेफिनिट। लेकिन मेरी, मेरी मौसी मुझे पैसे दिया करती थी, ये Grammar chapter हो गया used to. तो यूज्ड टू का इस्तेमाल हम लोग पास के किसी भी रिपीटेड या फ्रीक्वेंट एक्शन को बताने के लिए करते हैं। तो दोस्तों मैंने काफ़ी सारा टाइम दिया आप लोगों को इस बात को समझाने के लिए, क्योंकि ये Grammar chapter बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब सेकंड पार्ट पे आते हैं कि इस Grammar chapter का यूज हम लोग कैसे करते हैं। तो ये बात तो बहुत ही आसान है, क्योंकि इसके लिए मैं आपको देता हूं एक सिंटैक्स, एक फॉर्मूला। तो सबसे पहले लिखिए सब्जेक्ट, फिर सब्जेक्ट के बाद लगाइए यूज टू, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और लास्ट में जो बचा कुचा उसे ऑब्जेक्ट की तरह से रख दीजिए। अब देखिए सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल, हमारा हेल्पिंग वर्ब क्या रहेगा? यूज्ड टू ही रहेगा, यूज्ड टू। फिर वर्ब की हमें रखनी है फर्स्ट फॉर्म और यहां पर लास्ट में जो बचा कुचा उसे हम लोग ऑब्जेक्ट की तरह से यहां पर रख देते हैं। तो अब अगर आप लोग इस सिंटैक्स को, इस स्ट्रक्चर को फॉलो करके अपने सेंटेंस बनाएंगे तो आप लोगों से कभी भी मिस्टेक नहीं होगा, आपसे कभी भी कोई गलती नहीं होगा। अब एक छोटा सा मिसकंसेप्शन, कई बार स्टूडेंट मुझसे क्वेश्चन करते हैं कि सर आप Grammar chapter पढ़ा रहे हैं पास्ट टेंस के लिए, फिर आपने यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को क्यों रखा? एक मासूम सा सवाल है, किसी के मन में भी आ सकता है कि सर पास्ट टेंस के लिए Grammar chapter पढ़ रहे हैं, फिर आपने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को क्यों रखा? तो मेरे दोस्तों जरा ध्यान दीजिए, यहां पर जो आपने यूज देखा है, ये जो यूज्ड मैंने लिखा है, ये यूज का ही तो पास्ट फॉर्म है, उसी का तो सेकेंड फॉर्म है, और यही यूज्ड हमें बता रहा है कि ये Grammar chapter हमारा पास्ट टेंस का है। तो हमें वर्ब को दो दो बार चेंज करने की आवश्यकता नहीं, दो दो बार हमें चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं। हमें यूज्ड टू से ही, हमें इस यूज्ड टू से ही हिंट मिल रहा है कि हमारा ये Grammar chapter जो है वो पास्ट टेंस का है और ये पास्ट के किसी भी रिपीटेड, किसी भी फ्रीक्वेंट या किसी भी कॉन्टिन्यूअस एक्शन को बताने का काम करता है। तो चलिए अब जल्दी जल्दी से ज़रा हम लोग सेंटेंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं। मैं सेंटेंस बोलता जाऊंगा, आप लोग मेरे साथ सेंटेंस को बनाते जाएंगे। और फिर वही बात कि जिन लोगों को वर्ब याद होगा, जिन लोगों के दिमाग में वर्ब जितनी जल्दी आ जाएगा उनका सेंटेंस उतनी ही जल्दी ट्रांसलेट हो जाएगा, और जिनको वर्ब नहीं आएगा वो लोग स्ट्रक्चर जानने के बावजूद भी सेंटेंस को ट्रांसलेट नहीं कर पाएंगे। इसीलिए it's my humble request to you, मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा वर्ब को पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा वर्ब को इकट्ठा कीजिए, क्योंकि सेंटेंस को ट्रांसलेट करने में सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे अहम भूमिका हमारे वर्ब की, हमारे एक्शन वर्ड की होती है। तो ज़रा बताइए, मैं नानी के यहां जाया करता था, तो आप कैसे बोलेंगे? I used to go to my maternal mother's house. तो नानी के घर को क्या बोलते हैं हम लोग? Maternal mother's house.
<coughs> या आप सिंपल नानी का घर बोल सकते हैं, तो नानीज हाउस भी कह सकते हैं, नानी का घर या मैटरनल मदर्स हाउस। तो मैं नानी के घर जाया करता था, तो I used to go to my maternal mother's house. मेरी मौसी मुझे पैसे दिया करती थी, तो सब्जेक्ट कौन? मेरी मौसी, my aunty, my aunty, my aunty used to give me money. तो देखिए देना, देना दैट इज कॉल्ड गिव। तो वर्ब सोचिए, मेरी मौसी मुझे पैसे दिया करती थी, तो my aunty used to give me money. और आप मासी भी बोल सकते हैं, आप मौसी बोल सकते हैं कि माई मौसी used to give me money. मेरे मामा जी मेरे लिए खिलौने लाया करते थे, तो मेरे मामा जी, my uncle, my uncle used to bring, देखिए लाना, वर्ब सोचिए, वर्ब सोचिए, लाना, लाना क्या होता है? दैट इज कॉल्ड ब्रिंग। तो my uncle used to bring toys for me. आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि माई मामा जी used to bring toys for me, तो मेरे मामा जी मेरे खिलौने लाया करते थे। तो देखिए पास का रिपीटेड एक्शन कि मामा जी खिलौने एक बार नहीं बल्कि बहुत बार लाए हैं, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि मेरे मामा जी मेरे खिलौने लाया करते थे। तो माई मामा जी used to bring toys for me. मैं रिक्शे से स्कूल जाया करता था, मैं रिक्शे से स्कूल जाया करता था, तो I used to go to school by rickshaw. तो जब हम किसी के द्वारा जाते हैं तो by plane, by auto, by tempo, by rickshaw, by bus, by bike, तो हम लोग बाय का यूज करते हैं। तो मैंने क्या बोला? बाय रिक्शा। तो I used to go to school by rickshaw, तो मैं रिक्शे से स्कूल जाया करता था, तो I used to go to school by rickshaw. मैं क्लास में सबसे आगे बैठा करता था, मैं क्लास में सबसे आगे बैठा करता था, तो आई यूज टू सिट, बैठना। अब देखिए बैठना सबको पता है, सिट, और सबसे आगे इसे हम लोग कहते हैं फॉरमोस्ट। क्या कहते हैं? फॉरमोस्ट। देखिए सबसे पीछे होता है बैक मोस्ट, <coughs> सबसे पीछे बैक मोस्ट, और सबसे आगे क्या होता है? फॉरमोस्ट। तो मैं क्लास में सबसे आगे बैठा करता था, तो I used to sit foremost in the class. मैं क्लास में सबसे पीछे बैठा करता था, तो I used to sit back most in the class. मेरी मैम मुझे चॉकलेट्स दिया करती थी, तो my ma'am used to give me chocolates. तो देखिए मैम ने चॉकलेट एक बार नहीं बल्कि बहुत बार दिया, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि मेरी मैम मुझे चॉकलेट दिया करती थी, तो my ma'am used to give me chocolates. हम लोग इंटरवल में फुटबॉल खेला करते थे, तो we used to play football in interval. तो जब स्कूल में इंटरवल होता था तो हम लोग सारे फ्रेंड्स लोग क्या करते थे, फुटबॉल खेलते थे। तो we used to play football in interval. तो देखिए हर रोज जब इंटरवल होता था हम लोग हर रोज फुटबॉल खेलते थे। तो पता चला ना पास का रिपीटेड एक्शन, पास का फ्रीक्वेंट एक्शन, पास का कॉन्टिन्यूअस एक्शन कि हम लोग इंटरवल में फुटबॉल खेला करते थे। तो we used to play football in interval. हम लोग बारिश में फुटबॉल खेला करते थे, तो we used to play football in rain. हाँ, तो हमने क्या बोला कि हम लोग बारिश में फुटबॉल खेला करते थे, तो we used to play football in rain.
पहले लोग बैलगाड़ियों से सफर किया करते थे, पहले लोग बैलगाड़ियों से सफर किया करते थे। तो पीपल, लोग, लोग क्या बोलते हैं? पीपल। तो यहां पर सब्जेक्ट हमारा क्या है? पीपल। इसको सही से बोलिएगा पीपल। तो पीपल यूज टू ट्रैवल, सफर करने को क्या बोलते हैं? वर्ब क्या है? ट्रैवल। तो people use to travel by bullock cart. तो यात्रा करना, सफर करना, इसे कहा जाता है ट्रैवल। तो people use to travel by bullock cart. तो पहले लोग, पहले, अब मैंने पहले बोला तो पहले को आप अर्लियर भी कह सकते हैं। अर्लियर का मतलब क्या हो गया? पहले। तो पहले के लिए हम लोग वर्ड यूज करते हैं अर्लियर, दैट इज कॉल्ड पहले। तो people use to travel by bullock cart earlier. मैं पहले केमिस्ट्री पढ़ाया करता था, तो I use to teach chemistry earlier. मैं पहले बच्चों को पढ़ाया करता था, तो I use to teach children earlier. तो मैंने क्या बोला कि मैं पहले बच्चों को पढ़ाया करता था, तो I use to teach children earlier. मैं पहले केमिस्ट्री पढ़ाया करता था, तो I use to teach chemistry earlier. मेरे दोस्त मुझे गांधी जी कहकर पुकारा करते थे, तो my friends use to call me. देखिए पुकारना, पुकारना, किसी को बुलाना, बुलाना, पुकारना, कहना, दैट इज कॉल्ड कॉल। तो my friends use to call me Gandhi ji. तो मेरे दोस्त मुझे गांधी जी कहकर बुलाया करते थे, तो my friends use to call me Gandhi ji. यही वो चेयर है जहां मैं बैठा करता था, यही वो चेयर है। तो आप क्या कहेंगे? दिस इज द चेयर। क्या बोलेंगे? यही वो चेयर है, दिस इज द चेयर जहां, वेयर मैं बैठा करता था, तो आई यूज टू सिट। तो जल्दी से बोलिए, यही वो चेयर है जहां मैं बैठा करता था, तो this is the chair where I use to sit. तो यही वो चेयर है जहां मैं बैठा करता था, तो this is the chair where I use to sit. यही वो स्कूल है जहां मैं पढ़ा करता था, तो this is the school, this is the school where I use to study. तो यही वो स्कूल है जहां मैं पढ़ा करता था, तो this is the school where I use to study. लोग भारत को सोने की चिड़िया कहा करते थे, लोग भारत को सोने की चिड़िया कहा करते थे, तो people use to call India a golden bird. तो people use to call India a golden bird. तो लोग भारत को सोने की एक चिड़िया कहा करते थे। आप सब लोगों को ये बात पता है कि people use to call India a golden bird. लोग कानपुर को एशिया का मैनचेस्टर कहा करते थे। इतनी सारी मिल्स, इतनी सारी फैक्ट्रीज थी कानपुर के अंदर कि लोग कानपुर को एशिया के मैनचेस्टर बोलते थे। तो people use to call Kanpur the Manchester of Asia. तो लोग कानपुर को एशिया का मैनचेस्टर कहा करते थे। तो people use to call Kanpur the Manchester of Asia. लोग कानपुर को कान्हापुर कहा करते थे, लोग कानपुर को कान्हापुर कहा करते थे। तो people use to call Kanpur Kanhapur. तो कान्हापुर, कानपुर का सबसे पहला नाम क्या है? कान्हापुर है। और फिर बदलते बदलते 25-26 बार कानपुर का नाम बदला, तब जाकर आज ये हुआ कानपुर। लेकिन सबसे पहला नाम क्या था? कान्हापुर। तो लोग कानपुर को कान्हापुर कहा करते थे। तो people use to call Kanpur Kanhapur.
मैंने कहा आदि मानव गुफाओं में रहा करते थे, तो आदि मानव के लिए क्या वर्ड होता है? एक तो अर्ली मैन, एक होता है प्रिमिटिव मैन, एक होता है स्टोन एज मैन, और मुझे सबसे अच्छा वर्ड लगता है केव मैन। तो आदि मानव के लिए this is the word cave man, जिसे हम लोग कहते हैं आदि मानव। तो आदि मानव गुफाओं में रहा करते थे, तो cave man used to live in cave. तो रहना, रहने के लिए वर्ब क्या यूज करते हैं आप लोग? लिव। लिव का मतलब क्या हो गया? रहना। तो cave man use to live in cave. वो जानवरों की खाल के बने कपड़े पहना करते थे, तो they use to wear clothes, they use to wear clothes made up of animals skin. तो जानवरों की खाल के बने, <clears throat> तो इसे हम लोग कहते हैं made up of animals skin. तो जानवरों की खाल के बने, तो made up of animals skin. तो जानवरों की खाल के बने कपड़े पहना करते थे, तो they use to wear clothes made up of animals skin. वो कंद मूल फूल पत्ती खाया करते थे, तो कंद मूल फूल पत्ती, तो देखिए दे यूज टू ईट कंद। कंद क्या होता है? शकरकंद आपने सुना है, कंद दैट इज कॉल्ड शूट, मूल दैट इज कॉल्ड रूट, फूल दैट इज कॉल्ड फ्लावर्स एंड पत्तियां दैट इज कॉल्ड लीव्स। तो they use to eat root, shoot, flowers and leaves. तो वो कंद मूल फूल पत्तियां खाया करते थे, तो they use to eat root, shoot, flowers and leaves. तो सब लोग मेरे साथ एक बार फिर से बोलिए, वो कंद मूल फूल पत्ती खाया करते थे, तो they use to eat root, shoot, flowers and leaves. किसान प्राकृतिक खाद का इस्तेमाल किया करते थे, किसान प्राकृतिक खाद का इस्तेमाल किया करते थे, तो farmers use to use natural fertiliser. देखिए मैंने कहा फार्मर्स यूज टू यूज, तो इस्तेमाल करने के लिए वर्ब क्या यूज करते हैं? यूज। तो ये सेंटेंस हमें थोड़ा सा कंफ्यूज करता है क्योंकि यहाँ पर दो बार, एक बार यूज्ड आ रहा है, एक बार यूज आ रहा है। तो ये तो हमारा हेल्पिंग वर्ब वाला यूज हो गया और ये हमारा मेन वर्ब वाला यूज है, दैट इज कॉल्ड यूज। तो दे फार्मर्स, तो किसान प्राकृतिक खाद का इस्तेमाल किया करते थे, तो farmers use to use natural fertiliser. यहां पर मजदूर पत्थर तोड़ा करते थे, तो मजदूर को आप लेबरर्स कहते हैं या वर्कर्स भी कह सकते हैं। तो यहां पर मजदूर पत्थर तोड़ा करते थे, तो workers use to break rocks here. तो स्टोन नहीं बोलेंगे, स्टोन तो छोटे-छोटे पत्थर होते हैं, बड़ी-बड़ी चट्टानों को तोड़ के उसको छोटे-छोटे पत्थरों में ब-, बदलते थे, चेंज करते थे। तो जो बड़ी-बड़ी चट्टानें हैं उनको तोड़ने के लिए तो हम लोग बोलते हैं ब्रेक रॉक्स। तो आप स्टोन ना बोलकर आप क्या कहेंगे? ब्रेक रॉक्स। तो ब्रेक का मतलब तोड़ना, रॉक हो गई चट्टान, तो चट्टानों को तोड़ना। तो labourers use to break rocks here, तो यहां पर मजदूर पत्थर तोड़ा करते थे, तो labourers use to break rocks here. हम लोग क्लास से गोला मारा करते थे, तो we use to bunk the classes. तो हम लोग क्लास से गोला मारा करते थे, तो we use to bunk the classes.
हम लोग आमिर खान की film first day first show देखा करते थे, तो we used to watch Aamir Khan movie first day first show. तो हम लोग आमिर खान की movie first day first show देखा करते थे, तो we used to watch Aamir Khan movie first day first show. तो देखना और मूवी को देखना, इसके लिए वर्ब क्या यूज किया था, वॉच। तो देखा दोस्तों आप लोगों ने कि देखा करते थे, तो आप समझ गए कि एक बार नहीं बल्कि बहुत बार देखा है, इसीलिए सेंटेंस को बोल रहे हैं। तो पास्ट का रिपीटेड एक्शन, क्या बोलेंगे, पास्ट का रिपीटेड एक्शन। तो यूज टू क्या करता है, पास्ट के रिपीटेड एक्शन को बताता है। यूज टू पास्ट के फ्रीक्वेंट एक्शन को बताता है। यूज टू पास्ट के कॉन्टिन्यूअस एक्शन को बताता है, या यूज टू में यह बताता है कि कोई एक्शन पास्ट में एक बार नहीं बल्कि बहुत बार हुआ है, उसको डिस्क्राइब करने के लिए हम लोग यूज टू का इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों अब घर पर आप लोग इस Grammar chapter की और बहुत सारी प्रैक्टिस कीजिएगा, और अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग मेरे व्हाट्सएप पर मुझे मैसेज करके अपनी उस प्रॉब्लम को मुझसे शेयर भी कर सकते हैं। अब फिर से आप लोगों के लिए एक छोटा सा टास्क कि आप में से जितने भी लोग used to Grammar chapter को सीख गए हैं, उनको समझ में आ गया है कि इसको कैसे ट्रांसलेट करना है, तो आप सब लोग कमेंट बॉक्स में आके मुझे दो दो सेंटेंस बना के कमेंट बॉक्स में भेजेंगे, जिससे मैं चेक करूंगा, देखूंगा कि वाकई में सच में आप लोग used to Grammar chapter को इस्तेमाल करना सीख गए हैं या नहीं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी भला हो जाए। तो वो लोग भी बहुत परेशान हैं इंग्लिश सीखने के लिए, तो कुछ दूसरों का भी भला कर दीजिए। फिर से मिलेंगे हम लोग एक नए Grammar chapter के साथ एक नए वीडियो में। Till then bye bye, thank you very much, thank you guys.